मेरा सवाल है कि जुमा की नमाज़ मस्जिद में इस वक़्त जाएँ कि अज़ान हो रही हो तो फिर अज़ान के बाद सुन्नत या नफ़िल पढ़ें या फ़ौरन?
जुमा में।
जी।
जी शेख। सवाल सिस्टर का ये है शेख, मस्जिद में जुमा के दिन जब मस्जिद में पहुंचे और अज़ान हो रही हो तो सुन्नत वगैरह पढ़ें?
जी शेख हम्म जी जी बिल्कुल, आप जो तहियतुल मस्जिद है वो पढ़ें। ये बहुत अहम बात इन्होंने पूछा और ये गलती कई सारे लोग करते हैं, मैंने खुद देखा है कि वो क्या करते हैं कि जैसे जब मस्जिद पहुंचे तो उस वक्त अजान शुरू हो चुकी है, तो वो क्या करते हैं कि खड़े होकर के अजान का जवाब देते हैं और इंतजार करते हैं कि जब अजान खत्म हो जाए और इमाम साहब खतीब जो है खुतबा शुरू कर दें, अब उस वक्त वो दो रकात नमाज पढ़ने लगते हैं। ये तरीका सही नहीं है। सही तरीका ये है कि जब आप मस्जिद पहुंचे, अगर अजान शुरू हो चुकी है तो आप अजान का जवाब देने के बजाय दो रकात तहियतुल मस्जिद पढ़िए फौरन। ऐसा इसलिए आप कीजिए कि अभी अजान के फौरन बाद खुतबा शुरू होने वाला है और खुतबा सुनना ये वाजिब है, खुतबा सुनना ये वाजिब है, अजान का जवाब देना ये मुस्तहब है।
जी।
तो गोया कि आप एक मुस्तहब काम के लिए आप वाजिब काम छोड़ रहे हैं, या आप एक मुस्तहब काम को वाजिब काम पर फौकियत दे रहे हैं।
जी।
तो आप पहले वाजिब काम को पकड़ने की कोशिश कीजिए। तो जब आप तहियतुल मस्जिद फौरन पढ़ लेंगे तो जब इमाम आ, वो जब मुअज्जिन जब तक अजान खत्म करेगा आप तहियतुल मस्जिद पढ़ चुके होंगे, इमाम जब खुतबा शुरू करेगा आप खुतबे को शुरू से सुनेंगे। तो लिहाजा आप जैसे ही पहुंचे, अगर अजान हो रही है तो फौरन आप तहियतुल मस्जिद पढ़ें, क्योंकि उसके फौरन बाद खुतबा शुरू होने वाला है जिसका सुनना वाजिब है।
जी।
जी शेख, जज़ाक।
जी, जी।
पिछले सवाल से रिलेटेड एक कमेंट आया है शेख, इन्होंने पूछा है कि जुमा के दिन की तो आपने बता दिया शेख, आम दिनों में क्या करना चाहिए?
देखिए, जैसे मिसाल के तौर पर अभी हम लोग ईशा की नमाज पढ़ के आए हैं, हम ईशा के लिए पहुंचे और अजान हो रही है, ठीक है।
जी।
अब यहां पर अगर हम खड़े होकर के अजान का जवाब देते हैं तो कोई ऐसी चीज नहीं है जो हमसे छूट जाएगी।
जी।
जुमा के दिन में हमने इसलिए कहा कि आप अजान का जवाब ना दे करके तहियतुल मस्जिद पढ़िए, क्योंकि कोई चीज छूटने वाली है। अब जो दूसरी नमाजें हैं उनमें कोई चीज छूटने वाली नहीं है, बल्कि दो चीजें हैं, दोनों को आप पकड़ सकते हो।
जी।
अजान का जवाब भी आप पकड़ सकते हो और अजान का खत्म होने के बाद जो सुन्नत आपको पढ़नी है वो भी पढ़ सकते हो।
जी।
तो जो जब दोनों चीजें आप पा सकते हो तो दोनों को हासिल करो। लेकिन जुमा में चूंकि अगर आप इस सुन्नत को पकड़ने जाते हो तो खुतबा सुनने का जो वजूब है वो आपसे छूट जाता है। इसलिए आम नमाजों में अजान हो रही हो तो पहले आप अजान का जवाब दे लें, उसके बाद सुन्नत पढ़ें।
ठीक है शेख।